हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है अच्छे पत्र की विशेषता क्या क्या है, उसके बारे में बताना चाहती हूँ। एक अच्छे पत्र की पांच विशेषताएं हैं। पहला, सरल भाव शैली या भाषा शैली। दूसरा, विचारों की सुस्पष्टता। तीसरा, संक्षिप्त या संक्षेप और संपूर्णता। चौथा, प्रभावन्विति और बाहरी सजावट। पहला देखना सरल भाव शैली या भाषा शैली। पत्र की भाषा साधारणतः सरल और बोलचाल की होनी चाहिए। पत्र की भाषा एकदम सरल यानी कि साधारण सिंपल होना चाहिए। शब्दों के प्रयोग में सावधानी रखनी चाहिए। ये उपयुक्त, सटीक, सरल और मधुर हो। सारी बात सीधे साधे ढंग से स्पष्ट और प्रत्यक्ष लिखना चाहिए। कोई भी बात हम लोग लिखेंगे उसको सीधे तरीके से लिखेंगे, घुमा फिरा के ज़्यादा नहीं लिखना है। बातों को घुमा फिरा कर लिखना उचित नहीं है, घुमा फिरा के लिखना उचित नहीं है। सरल शब्दों में हम लोग को लिखना है। दूसरा, विचारों की सुस्पष्टता यानी कि पत्र में लेखक के विचार सुस्पष्ट और सुलझे होने चाहिए। यानी कि पत्र के लेखक विचार जो लिखेंगे स्पष्ट और सुलझे होना चाहिए। कहीं भी पंडित प्रदर्शन की चेष्टा नहीं होनी चाहिए, बनावटीपन नहीं होना चाहिए। दिमाग पर बल देने वाली बातों को नहीं लिखी जानी चाहिए। सरल विचार लिखना है स्पष्ट तरीके से, दिमाग में बल देने वाली बात नहीं लिखना है, इससे टीचर लोग मार्क्स नहीं देते हैं। तीसरा, संक्षिप्त, संक्षेप और संपूर्णता। पत्र अधिक लंबा नहीं होना चाहिए, वह अपने में संपूर्ण और संक्षिप्त हो। पत्र अधिक लंबा नहीं करना है, जितना छोटा सा लिखेंगे उतने में हम लोग को पूरा कर देना है। उसमें अतिशयोक्ति, वाकजाल और विस्तृत विवरण के लिए स्थान नहीं है, ज़्यादा लंबा करके नहीं लिखना है। इसके अतिरिक्त पत्र में एक ही बात को बार बार दोहराना एक दोष है, यानी कि एक ही बात को बार बार लिखना नहीं चाहिए। पत्र में मुख्य बात आरंभ में लिखी जानी चाहिए।
पत्र में जो सबसे मुख्य बात है उसे आरंभ यानी कि शुरू में ही लिखनी चाहिए। सारी बातें एक क्रम में लिखनी चाहिए, इसमें कोई भी आवश्यक तथ्य छूटने ना पाए। पत्र अपने में संपूर्ण हो, अधूरा नहीं, यानी कि उतने ही में हम लोग को पूरा कर देना है। पत्र लेखन का सारा आशय पाठक के दिमाग पर पूरी तरह बैठ जाना चाहिए। पाठक को किसी प्रकार की उलझन में छोड़ना ठीक नहीं है। चौथा, प्रभान्विति। पत्र का पूरा असर पढ़ने वालों पर पड़ना चाहिए। आरंभ और अंत में नम्रता और सौहार्द के भाव होने चाहिए। पत्र का पूरा असर पढ़ने वालों पर पड़ना चाहिए। शुरू और लास्ट में नम्रता और सौहार्द के भाव होने चाहिए। पांचवा है बाहरी सजावट। पत्र की बाहरी सजावट से हमारा तात्पर्य यह है कि पहला, उसका कागज़ संभवतः अच्छा से अच्छा होना चाहिए। उसका कागज़ अच्छा होना चाहिए, पत्र लिखने वाला कागज़। दूसरा, लिखावट सुंदर, साफ और पुष्ट हो, यानी कि सुंदर और साफ ताकि अगला आदमी पढ़ सके अच्छा। तीसरा, विराम आदि चिन्हों का प्रयोग अथवा स्थान किया जाए। कोई भी चिन्ह का प्रयोग हम लोग अच्छे तरीके से करना चाहिए। उसके बाद चौथा है शीर्षक, तिथि, अभिवादन, अनुच्छेद और अंत अपने अपने स्थान पर क्रमानुसार होने चाहिए। तिथि और अभिवादन, अनुच्छेद और अंत में अपने अपने स्थान पर क्रमा क्रमानुसार होना चाहिए। पांचवा, पत्र की पंक्तियाँ सटाकर ना लिखी जाए और कुछ भी कोई भी लाइन लिखेंगे तो सटाकर नहीं लिखना चाहिए। छठा है, विषय वस्तु के अनुपात से पत्र का कागज़ लंबा चौड़ा होना चाहिए। विषय वस्तु यानी कि जो भी लिखेंगे उससे पत्र का कागज़ लंबा और चौड़ा होना चाहिए ताकि उसमें सारा पत्र लिखा जा सके। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।